हेलो दोस्तों, तो इस वीडियो में हम लोग JCERT class eight term one science chapter two का part 2, ये जो वीडियो है part 2 है। इससे पहले हम लोग एक और वीडियो Chapter 2 के रिलेटेड एक और वीडियो अपलोड कर चुके हैं और <coughs> Chapter 1 का part 1 part 2 वीडियो भी अपलोड है और अपलोडेड है चैनल पे। और term 1 का अगर आप भी तैयारी कर रहे हैं class 8 का, तो आप हमारे चैनल पे जा सकते हो और वहाँ पर प्लेलिस्ट में जाकर jcert class 8 term 1 का प्लेलिस्ट में जाकर चेकआउट कर सकते हो। वहाँ पर सारे वीडियो जो term 1 में के लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ वहाँ पर वो सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर ही हम लोग स्टार्ट करते हैं। part 2 वीडियो है और इसका part 1 <coughs> जो भी है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, या आप जाकर प्लेलिस्ट से चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन है हमारे पास, धातु और अधातु ये चैप्टर है, ठीक है। निम्नलिखित में से सबसे भारी धातु कौन है? निम्नलिखित में से सबसे भारी धातु कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आयरन, डी, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है, धातुओं के किस गुण के कारण उनके तार खींचे जा सकते हैं? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, तन्यता। तन्यता क्या होता है? मतलब तन्यता गुण के कारण धातुओं के तार खींचे जा सकते हैं, ठीक है। <coughs> और आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए 3 नंबर क्वेश्चन है, धातुओं के ऑक्साइड की प्रकृति कैसी होती है? तो धातुओं के ऑक्साइड की प्रकृति कैसी होती है? क्षारीय होती है, ठीक है। यहाँ पर ही 4 नंबर, और ये बहुत मतलब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बोला जा सकता है इसको, ठीक है। क्वेश्चन है, पृथ्वी पर पाए जाने वाले प्राकृतिक तत्वों में सबसे कठोर क्या है? पृथ्वी पर पाए जाने वाले प्राकृतिक तत्वों में सबसे कठोर क्या है? इसका आंसर क्या हो जाएगा? हीरा, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब यहाँ पर क्वेश्चन है 5 नंबर, 1 सेकेंड, और इस वीडियो का ये जो पीडीएफ है डाउनलोड करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो धातुओं के किस गुण के कारण उनका उपयोग बर्तन बनाने में किया जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? <coughs> तार खींचने में तन्यता और बर्तन बनाने में उष्मा का चालकता, क्योंकि धातु जो है उष्मा का चालक है, उष्मा उनका इधर से उधर हो सकते हैं। अगर हम यहाँ पर ही कोई धातु रखते हैं, नीचे से आग जलाते हैं तो ये पूरा हीट होगा और इसमें जो भी हम खाना रखेंगे वो, अ, बर्तन बनाने में वो काम आता है, इस कारण से, ठीक है। और आघातवर्धीय का मतलब क्या होता है कि पीटने पर कोई धातु फैलता है, वो आघातवर्धीय गुण है। तन्यता गुण, सॉरी, तन्यता गुण है कि उसको पतली तार में खींचा जा सकता है। उष्मा का चालकता मतलब उष्मा उसके एक सिरा से दूसरे सिरा तक पहुंच सकता है, ठीक है।
अब यहाँ पर ही हम लोग छः नंबर क्वेश्चन देखेंगे। छः नंबर क्वेश्चन है, धातु अधातुओं के ऑक्साइड की प्रकृति क्या होती है? तो हम लोग धातुओं के ऑक्साइड की प्रकृति जानते हैं कि क्षारीय होती है, क्षारीय होती है, ठीक है। तो अधातुओं की प्रकृति क्या होती है? अम्लीय होती है, अम्लीय होती है, ठीक है। यहाँ पर सात नंबर क्वेश्चन है, सबसे अधिक सक्रिय धातु है, सबसे अधिक सक्रिय धातु कौन है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? पोटेशियम, ठीक है। यहाँ पर आठ नंबर क्वेश्चन है, एक अधातु का नाम बताएं जिसका उपयोग पेंसिल लीड बनाने में किया जाता है। तो पेंसिल का लीड जो होता है वो ब्लैक कलर का, उसका उपयोग किस अधातु से किया जाता है? ठीक है, तो उसका वो अधातु का नाम क्या है? ग्रेफाइट, ठीक है। या ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सब आप मतलब जितना सारे क्वेश्चन मैं अभी दे रहा हूँ, term 1 की तैयारी करवा रहा हूँ, वो सारे के सारे इंपॉर्टेंट सारे आप याद कर लीजिए, कोई भी ज़्यादा ये हार्ड नहीं है, आप याद कर सकते हैं आसानी से। पर वो कौन सा धातु नहीं, यहाँ पर यह धातु हो जाएगा, ठीक है। ये वो कौन सा अधातु है जिसका उपयोग जल शुद्धिकरण में किया जाता है? इसका आंसर क्या हो जाएगा? क्लोरीन। ये मिस प्रिंटिंग हो गया, ठीक है। तो वो कौन सा अधातु है जिसका उपयोग जल शुद्धिकरण में किया जाता है? तो आंसर क्या हो जाएगा? क्लोरीन, ठीक है। नौ नंबर क्वेश्चन है, वो कौन सा धातु है जो द्रव अवस्था में पाया जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? पारा, ठीक है। और पारा को एक और नाम से जानते हैं क्या? मरकरी, ठीक है। तो अगर कहीं मरकरी दिया हुआ है, पारा नहीं दिया है, तो आप मरकरी अगर दिया हुआ है तो मरकरी पे टिक कर दीजिए, क्योंकि पारा का ही दूसरा नाम है, ठीक है। तो ये आपका वीडियो ये भी ख़त्म हो गया, ये part 2 था, ठीक है। तो हम लोग इससे पहले part 1 ये कर चुके हैं और part 2 भी कर दिए, और Chapter 1 Chapter 2 हमारा कंप्लीट हो चुका है, और चैप्टर 3 अगला वीडियो रहेगा, नहीं तो <coughs> आप लोग तैयारी कीजिए। लास्ट जब पूरा हम लोग सिलेबस 1 कंप्लीट कर लेंगे term 1 का, तो उसके बाद जो भी प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन पेपर है उसमें से term 1 में जो जो चैप्टर आए हैं वो चैप्टर से और जो भी क्वेश्चन बन पाएंगे वो क्वेश्चन मैं आपको करवा दूंगा, ठीक है। तब तक के लिए थैंक यू।